हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI Foundation Classes में। तो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ आप सभी के लिए Govt.ITI Instructor Vacancy की सीधी भर्ती। बिल्कुल डायरेक्ट वैकेंसी है, इसमें कोई स्पेशल एग्जाम नहीं लगने वाला और टोटल 16 ITI ट्रेड के लिए अलग-अलग वैकेंसीज यहाँ पे ओपन हुई है। टोटल 16 ट्रेड के लिए गाइस ये वैकेंसी रहने वाली है, जिसमें ITI pass out, Polytechnic pass out और B.Tech पास आउट कैंडिडेट्स जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो जितने भी इच्छुक इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स है वो इस वैकेंसी के लिए ज़रूर आवेदन करें। तो गाइज स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। यहाँ पे देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले मैं एजुकेशनल जो क्वालिफिकेशंस है अलग-अलग ट्रेड के लिए आप लोगों को बताने वाला हूँ। टोटल 16 ट्रेड के लिए अभी मैं आप लोगों को बताऊँगा कि कौन-कौन सी 16 ट्रेड में वैकेंसीज जो है यहाँ पे ओपन हुई है। सबसे पहले एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, फिर उसके बाद में मैं आप लोगों को बताऊंगा टोटल कितनी पोस्ट पर ये वैकेंसी यहाँ पे आई हुई है। ठीक है, हर ट्रेड की कितनी कितनी पोस्ट है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो सबसे पहले देखते हैं क्वा-, क्वालिफिकेशंस। ठीक है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। फिटर ट्रेड की अगर बात करें तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग ट्रेड में यहाँ पे जो है डिग्री होनी चाहिए। ठीक है, B.Tech होना चाहिए। इसके बाद में मैकेनिकल इंजीनियरिंग जो ब्रांच है उसी के अंदर जो है यहाँ पे Diploma Polytechnic होना चाहिए 3 साल का। हाँ, यहाँ देखिए 1 साल का B.Tech वालों से 1 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, Polytechnic वाले कैंडिडेट से जो है 2 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है और IT पास आउट कैंडिडेट से जो है 3 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। इसके अलावा इसेंशियल क्वालिफिकेशंस के अंतर्गत जो है इन्होंने एक सर्टिफिकेट मांगा है और वो सर्टिफिकेट आप लोगों का national craft instructor certificate NCIC under DGT। ठीक है, नेशनल क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर सर्टिफिकेट जो है स्टूडेंट से मांगा गया है। तो एक तरीके से CITS pass out candidates जो हैं वही इन वैकेंसीज में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। टर्नर की अगर बात करें तो वही मैकेनिकल इंजीनियरिंग ब्रांच वाले कैंडिडेट्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं, 1 ईयर का एक्सपीरियंस। सभी वैकेंसीज के अंदर यहाँ पे देखिए जो B.Tech वाले कैंडिडेट हैं, B.Tech पास आउट कैंडिडेट्स, उनसे 1 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। जो Polytechnic पास आउट कैंडिडेट्स हैं उनसे 2 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है और जो IT पास आउट कैंडिडेट्स हैं उनसे 3 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे ये एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस आप लोग देख लीजिए, टर्नर ट्रेड के लिए है। इसके बाद में ये एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है वो एम एम वी ट्रेड के लिए है। ठीक है, वीडियो को पॉज करके आप लोग देख लीजिए, मैं ज़्यादा डिस्कस ना करूं, फालतू टाइम वेस्ट ना हो, इसके लिए आप लोग जो है वीडियो को पॉज करके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है रीड आउट कर लीजिए। कंप्यूटर, अ, कोपा ट्रेड जो है उनके लिए है। कोपा ट्रेड से जो पास आउट कैंडिडेट्स हैं, स्पेशली जो ITI करके CITS कर रखे हैं, उनके लिए तो देखिए यार यहाँ पे गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। फिर स्टेनो इंग्लिश वाले कैंडिडेट्स के लिए भी वैकेंसीज है यहाँ पे। और वहीं देखिए यहाँ पे भी जो है ITI, Polytechnic और B.Tech तीनों ही जो कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मशीनिस्ट ट्रेड के लिए भी जो है ITI pass out, polytechnic pass out और B.Tech pass out candidates apply कर सकते हैं। फिर वायरमैन ट्रेड के लिए भी यहाँ पे वैकेंसीज है। वायरमैन के बाद में जो है वेल्डर ट्रेड के लिए वैकेंसीज है। वेल्डर के लिए भी यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे जो भी रिक्वायर्ड एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस है वो वेल्डर ट्रेड के सामने लिखी हुई है। आप लोग एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस के अकॉर्डिंग अगर एलिजिबल हो, योग्य हो, तो आप लोग यहाँ जो है ज़रूर आवेदन कीजिए, ठीक है। इसके बाद में देखिए प्लम्बर ट्रेड के लिए है, R A C refrigeration and air conditioning जो ट्रेड है उसके लिए है, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के लिए है। इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वाले कैंडिडेट्स के लिए भी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, सुनहरा अवसर है। इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक ट्रेड वालों के लिए भी देखिए यहाँ पे बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। जो फ्री बैठे हैं, सी I T S कर चुके हैं, ज़रूर उनको जो है इस वैकेंसी के लिए आवेदन करना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड के लिए भी देखिए यहाँ पे वैकेंसीज आने वाली है। एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स के लिए भी वैकेंसीज है। इसके बाद में engineering drawing trade, engineering drawing जो आईटीआई ट्रेड है उसके लिए भी यहाँ पे वैकेंसीज रहने वाली है। और लास्ट जो वैकेंसी है वो है सोलर टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल वाले कैंडिडेट्स के लिए। तो यहाँ पे भी वही ITI pass out, polytechnic pass out और B.Tech पास आउट कैंडिडेट्स जो है अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए ये तो हुई एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की बात। इसके बाद में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ये जो वैकेंसी आई है ये आई कहाँ पे है, कहाँ पे जो है आप लोगों का जॉब रहने वाला है और जो प्रोसेस है, सिलेक्शन प्रोसेस, सिलेक्शन की जो प्रक्रिया है वो क्या रहेगी। तो देखिए यार, सबसे पहले तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा गाइस कि ये जो है राजस्थान सरकार की ओर से नोटिफिकेशन जारी किया गया है। उप निदेशक प्रशिक्षण औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान कोटा, कोटा की गवर्नमेंट आईटीआई कॉलेज के अंतर्गत यहाँ पे वैकेंसी रहने वाली है। ईमेल आईडी यहाँ पे गिवन है। 17 अगस्त 2024 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया था, ठीक है। अतिथि अनुदेशकों की आवश्यकता हेतु सूचना, अतिथि, अतिथि मतलब Guest Faculty जो है, guest faculty as a instructor vacancies जो है इन्होंने ओपन किया है। राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान डीसीएम रोड कोटा में डीजीटी द्वारा निर्धारित योग्यता अनुभव के आधार पर निम्न व्यवसायों में अतिथि अनुदेशकों हेतु आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। अब यहाँ पे देख लीजिए पदों की संख्या। गाइस पदों की संख्या की बात करें तो यहाँ पे फिटर ट्रेड के लिए दो पद हैं, टर्नर ट्रेड के लिए भी दो पद हैं, मोटर मैकेनिक व्हीकल ट्रेड के लिए एक पद यहाँ पे जो है ओपन किया गया है, कोपा ट्रेड के लिए एक पद है, स्टेनो अंग्रेजी के लिए भी एक पद है, मशीनिस्ट के लिए दो पद यहाँ पे रहने वाले हैं, वायरमैन ट्रेड के लिए एक है, वेल्डर के लिए एक है, प्लम्बर के लिए एक है, मैकेनिक आर ए सी के लिए एक है। इलेक्ट्रीशियन के लिए देखिए यहाँ पे बम्पर वैकेंसी रहने वाली है और टोटल चार पदों पर यहाँ पे ये वैकेंसी ओपन हुई है। इंस्ट्रूमेंट मैकेनिकल, मैकेनिक ट्रेड के लिए जो है दो पोस्ट अवेलेबल है।
उसके बाद में मैकेनिक इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेड के लिए एक पोस्ट, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स के लिए एक पोस्ट, इंजीनियरिंग ड्राइंग के लिए एक पोस्ट और सोलर टेक्नीशियन के लिए एक पोस्ट यहाँ पे जो है रहने वाली है। इसके बाद में देखिए अतिथि अनुदेशकों का विभाग के नियम, नियमानुसार घंटों के हिसाब से थ्योरी तीन सौ रुपये प्रति घंटा और प्रायोगिक डेढ़ सौ रुपये प्रति घंटा और अधिकतम मानदेय उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति माह होगा। यानी कि आपकी जो मैक्सिमम सैलरी है वो रहेगी उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये। तो अच्छी सैलरी है टीचिंग फील्ड में, ठीक है। आदि तो वैसी ही छुट्टियाँ आती रहती है और ज़्यादा कुछ क्लासेस वगैरह रहती है नहीं। CITS प्रशिक्षित राजकीय सेवानिवृत्त कर्मचारियों को चयन में प्राथमिकता प्रदान की जाएगी। उक्त पदों की संख्या में कमी बढ़ोतरी व्यवसाय में निर्धारित प्रवेश होने नियमित अनुदेशकों की नियुक्ति स्थानांतरण के अधीन रहेगी। उक्त पदों की अतिथि अनुदेशकों की कार्य अवधि राजकीय नियुक्ति होने सत्र समाप्त विभागीय निर्धानुसार होगी, ठीक है। अभ्यर्थी की न्यूनतम आयु जो है वो 21 वर्ष होना चाहिए और इच्छुक अभ्यर्थी अपने शैक्षणिक तकनीकी योग्यता अनुभव प्रमाण पत्र पहचान पत्र के दस्तावेज मूल एवं छायाप्रतिमय बायोडेटा सहित दिनांक 26 अगस्त 2024, गाइस लास्ट डेट का ध्यान रखिए, 26 अगस्त 2024 को दोपहर 3 बजे तक आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। आवेदन करने के लिए क्या करना है, कॉलेज में जाकर ही आप लोगों को आवेदन करना है। दिनांक 28 अगस्त 2024 को दोपहर 1 बजे से चयन प्रक्रिया जो है लिखित, प्रायोगिक और साक्षात्कार कुछ भी हो सकता है, तीनों में से कोई एक चीज़ हो सकती है, लिखित भी हो सकता है, प्रैक्टिकल आप लोगों का हो सकता है, साक्षात्कार मतलब इंटरव्यू आप लोगों का हो सकता है। CITS परीक्षा में अपीयरिंग अभ्यर्थी भी जो है आवेदन कर सकते हैं, परंतु इनकी नियुक्ति नियमित कक्षा प्रारंभ होने वाले माह के अंत तक परीक्षा परिणाम के अधीन रहेगी। इसके लिए अभ्यर्थी को निर्धारित प्रारूप में शपथ पत्र देना होगा। गाइस आगे डीजीटी द्वारा निर्धारित योग्यता अनुभव जो है संलग्न है। यहाँ पे जो भी मैंने आप लोगों को बताया वो एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस गिवन थी, ठीक है। 26 अगस्त 2024 तक जो है आप लोगों को आपके डॉक्यूमेंट संस्थान में पहुंचाने हैं, या फिर जो है आप लोग यहाँ पे देखिए ईमेल आईडी गिवन है, इस मेल आईडी पे जो है आप लोगों के दस्तावेज भेज सकते हो, ठीक है। 26 अगस्त तक, 28 अगस्त को जो है आप लोगों का चयन होगा। तो बहुत ही फास्ट वैकेंसी रहने वाली है। अगले 6-7 दिन के अंदर जो है आप लोगों को ज्वाइनिंग भी दे दी जाएगी। तो बहुत बढ़िया वैकेंसी है यार, फालतू बैठे रहने से तो अच्छा है कि कुछ ना कुछ काम धंधा किया जाए। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही। I hope कि आज की जो इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए यूजफुल रही होगी। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।